दोस्तों, आज जो कॉमिक्स हम पढ़ेंगे उसका नाम है Anokha Chor. ये बहुत अच्छी कॉमिक्स है, इसमें सस्पेंस बहुत ज़्यादा है और मज़ा आएगा आपको। किसी समय एक शहर में सोमदत्त, वीरदत्त, श्रीदत्त और मेघदत्त नाम के चार भाई एक शानदार हवेली में काफी शान शौकत से रहते थे। शहर में उनका काफी कारोबार फैला हुआ था। उनके पास धन दौलत की कोई कमी न होने के साथ साथ उनकी वहां पर काफी प्रतिष्ठा भी थी। अमीर हैं चारों भाई। सोमदत्त सबसे बड़ा था, उसके बाद वीरदत्त, उसके बाद श्रीदत्त और सबसे छोटा मेघदत्त था। चारों भाइयों का एक दूसरे के अलावा कोई और सगा संबंधी नहीं था। सोमदत्त के साथ उसके दोनों भाई वीरदत्त और श्रीदत्त कारोबार में पूरा पूरा हाथ बटाते थे, जबकि सबसे छोटा मेघदत्त न तो अपने भाइयों के कारोबार में हाथ बटाता था और न ही घर के काम में कोई रुचि रखता था। बस दिन भर मौज मस्ती करता रहता था। लेकिन तीनों भाइयों को उसकी मौज मस्ती पर फिर भी कोई ऐतराज नहीं था। लेकिन समय बीतने के साथ साथ तीनों भाइयों को मेघदत्त के बारे में विचित्र विचित्र सी शिकायतें मिलने लगी। एक दिन सुबह, श्रीमान सोमदत्त जी, हमारा आपसे निवेदन है कि आप हमसे अपने छोटे भाई मेघदत्त को काबू में रखिए और उसकी बुरी आदत सुधारने की कोशिश कीजिए, वरना एक दिन उसके साथ साथ आपको भी पछताना पड़ेगा। कृपया कर बताने कृपया आप बताने का कष्ट करें कि मेघदत्त ने आपके साथ क्या अभद्रता की है। अभद्रता की होती की होती तो शायद हम सहन भी कर लेते, लेकिन, लेकिन कल रात उसने मेरे यहाँ चोरी करने की कोशिश की थी, लेकिन शुक्र है कि हमारे जाग जाने से वह अपने उद्देश्य में सफल नहीं हो पाया। ये, ये आप क्या कह रहे हैं श्रीमान, भला ऐसा कैसे हो सकता है? हमारा भाई चो और एक चोर? जरूर आपको कोई गलतफहमी हो, हुई होगी। भला उसे घर में रुपए रुपये पैसे की क्या कमी जो वह आपके घर चोरी करने जाएगा। मुझे गलतफहमी नहीं हुई है, मैंने उसे घर में घुसते व शोर मचाने पर भागते समय अपनी आंखों से देखा है। देखिए सोमदत्त जी, आप शहर के इज्जतदार आदमी हैं, इसलिए हम चुप हैं, लेकिन यदि मेघदत्त की चोरी की आदत जा, आदत जारी रही तो हमें मजबूर हो महाराज के पास शिकायत लेकर जाना पड़ेगा। हाँ सोमदत्त जी, अच्छा ही होगा कि आप अपने भाई को समझा लें। जब वे लोग शिकायत करके चले गए। अब आपका मेघदत्त के बारे में क्या विचार है बड़े भैया? हाँ बड़े भैया, अब तो मैं आपके आपको मेघदत्त के बारे में कुछ न कुछ सोचना ही पड़ेगा। भैया, उसकी पहली शिकायत नहीं है, इसी प्रकार की कई शिकायतें पहले भी आपके पास आ चुकी हैं। मेरी समझ में तो कुछ भी नहीं आ रहा आ रहा भाइयों। मेघदत्त चोरी जैसा कार्य भी कर सकता है या तो मैं सपने में भी नहीं सोच सकता। विश्वास तो हमें भी नहीं होता बड़े भैया, लेकिन अब जब इतनी शिकायतें मिली तो कुछ तो सच्चाई होगी।
हाँ बड़े भैया, हमें मेघदत्त के प्रति इन शिकायतों की को झूठ मानकर आँखें मूंद कर नहीं बैठ जाना चाहिए। तुम शायद ठीक है तो मुझे मेघदत्त के बारे में कुछ सोचना ही होगा। कहाँ है वह इस समय? शायद अपने कमरे में सो रहा होगा, क्योंकि वह तो प्राय सुबह देर तक सोता रहता है। ठीक है, तुम दोनों दुकान पर जाने की तैयारी करो, मैं उससे कुछ बातें करके आता हूँ। और दोनों को वहीं छोड़ सोमदत्त मेघदत्त के कमरे में जा पहुँचा। खर्र खर्र, हम गहरी नींद में, लेकिन मैं अब इसे काम से जी चुराने चुराने में और ढील नहीं दे सकता। छोटे, उठो छोटे। अरे बड़े भैया आप और सुबह सुबह मेरे कमरे में? हाँ, आप तुम जल्दी से उठकर तैयार हो जाओ। लेकिन क्यों? तुम्हें आज से हमारे साथ रोज दुकान चलना होगा और हमारे काम में बराबर का हाथ बटाना होगा। लेकिन बड़े भैया, मैं तो पहले ही आपको बता चुका हूँ कि दुकानदारी या व्यापार में मेरी कोई रुचि नहीं है। देखो छोटे, मैं अब तुम्हें और आवारागर्दी करने में लोगों की पर, को परेशान करने की छूट नहीं दे सकता। लेकिन बड़े भैया, लेकिन लेकिन कुछ नहीं छोटे भाई, यदि तुम्हें तुम्हें हमारे साथ रहना है तो तुम्हें भी हमारे साथ काम करना होगा, वरना। ठीक है बड़े भैया, यदि आपकी ऐसी मर्जी है तो मैं दुकान पर काम करने को तैयार हूँ। तो तैयार होकर जल्दी से मेहमान खाने में पहुंचो, मैं वीर और श्री के साथ ही वहीं पर तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। सोमदत्त के जाने के बाद, पता नहीं आज यह बड़े भैया को क्या हो गया है। पहले तो कभी उन्होंने मुझसे काम करने की जिद नहीं की। कहीं श्रीदत्त और वीरदत्त ने तो बड़े भैया को नहीं भड़काया। खैर, अब तो ओखली में सिर देना ही पड़ेगा। और उस दिन से मेघदत्त भी अपने भाइयों के साथ कारोबार में उनका हाथ बटाने लगा। इस तरह मेघदत्त की दुकान पर काम करते कई दिन बीत गए। उसे दिल लगाकर काम करते देख तीनों बड़े भाई भी बहुत प्रसन्न थे। चलो, मेघदत्त का काम धंधे से तो लगा, अब उसकी सारी बुरी आदतें धीरे धीरे दूर हो जाएँगी। सच, जिस दिन से मेघदत्त काम धंधे में हाथ लग धंधे में लगा है, उसी दिन से इसकी शिकायतें भी आनी बंद हो गई है। भगवान का शुक्र है कि हमारा भाई सुधर गया। चारों खुश हो गए। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद से उस शहर में चोरी होने की बाढ़ सी आ गई। प्रातः रोज रात किसी न किसी धनवान के यहाँ चोरी हो जाती और सबसे आश्चर्य की बात तो यह होती कि चोर ऐसा गुप्त धन या कीमती चीज चुराता था जिसके बारे में सिवाय उसके स्वामी के और किसी को मालूम नहीं होता था। <laughs> कमबख्त ने इस इस केले के पेड़ के तने के भीतर छुपा रखे थे जेवरात, बेचारा कल अपना सिर पकड़कर रोएगा। बहुत Anokha Chor है तो। बड़े बड़े धनवान उस चोर के चोरी करने के अंदाज पर हैरान थे। हाय, इस कूड़ेदान में छिपा मेरा धन गायब है, जरूर उसी विचित्र चोर ने मेरा धन चुराया होगा, परंतु उसे इस खास स्थान के बारे में पता कैसे चला? हाय, मैं लुट गया। आखिर उस कमबख्त चोर को इस गड्ढे में छिपे मेरे धन का पता कैसे लग चला गया चल गया।
और इस रोज रोज की आश्चर्यजनक चोरियों से नगर के धनवानों में आतंक व्याप्त हो गया। एक दिन बहुत से धनवान विचार विमर्श करने के लिए एक स्थान पर एकत्रित हुए। सुनो, सुनो दोस्तों, अब तो यह तय है कि वह विचित्र चोर जल्दी पकड़ा नहीं गया तो हम सब धनवान तबाह तबाह और बर्बाद हो जाएँगे। वह चालाक चोर हमारे पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं छोड़ेगा। कहते तो आप ठीक है श्यामलाल जी, लेकिन सवाल यह पैदा होता कि हम उसके विरुद्ध करें तो क्या करें? हम सबको मिलकर महाराज से फरियाद करनी चाहिए ताकि वे उसे जल्द से जल्द पकड़कर सजा दें। लेकिन जिस चोर चोर के बारे में हमें कुछ भी नहीं मालूम, हम उसे महाराज भी जल्द से जल्द कैसे पकड़ लेंगे? सेठ करोड़ीमल ठीक कह रहे हैं, वह चोर तो एक छलावा है, आंधी के समान आता और चोरी करके तूफ़ान की तरह निकल जाता है और अपने पीछे पकड़े जाने का एक सूत्र भी नहीं छोड़ता। अरे भाइयों, सबसे ज़्यादा आश्चर्य की बात तो यह है कि पता नहीं उसे हमारे गुप्त धन का भी पता कैसे चल जाता है। ठहरो भाइयों, मेरे दिमाग में एक विचार आया है, कहीं यह विचित्र और चोर सेठ सोमदत्त का भाई मेघदत्त ही तो नहीं है? हो सकता है, लेकिन उसके विरुद्ध हमारे पास कोई पक्का सबूत भी तो नहीं है। यदि महाराज से हमने शिकायत भी की तो वे भी सेठ सोमदत्त की इज़्ज़त को देखते हुए मेघदत्त के विरुद्ध तुरंत ही कोई कदम उठाने वाले नहीं है। हाँ, यह बात भी ठीक है, लेकिन फिर प्रश्न यही उत्पन्न होता है कि हम उस चोर से अपनी सुरक्षा करें तो कैसे करें? मेरी समझ समझ में तो अब एक ही बात आती है। वह क्या? हम सबको एक बार चलकर सेठ सोमदत्त से बात करनी चाहिए। चोर ने केवल उसी का घर अछूता छोड़ रखा है, बाकी हमारे बात करने का कोई यही आधार होगा। वाह, यह हुई ना बात। चलो भाइयों चलो, हम इसी समय चलकर सोमदत्त से बात करते हैं। हो सकता है हम सबको एक साथ देखकर सोमदत्त भयभीत हो जाए और सारी असलियत स्वीकार कर ले। हाँ हाँ चलो। और सारे धनवान उसी समय सोमदत्त के हवेली के सामने जा पहुँचे और सोमदत्त बाहर आओ, अपने चोर भाई को मारे वाले करो। हाँ हाँ, आज हम सच्चाई से पर्दा उठाकर ही रहेंगे, उस चोर के चेहरे से नकाब उठाकर ही रहेंगे। उस समय सोमदत्त अपने भाइयों के साथ जलपान कर रहा था। अरे यह शोर कैसा? बड़े भैया, लगता है कुछ लोग हमारे विरुद्ध नारे लगा रहे हैं। सोमदत्त उसी समय जलपान छोड़कर उठ खड़ा हुआ। तुम लोग जलपान करो, मैं देखता हूँ। ज़रूर कोई ज़बरदस्त ज़बरदस्त लफड़ा है, लेकिन वह लफड़ा क्या हो सकता है? जैसे सोमदत्त हवेली से बाहर निकला, सोमदत्त मुर्दाबाद, चोर और चोर के भाई मुर्दाबाद। क्या बात है दोस्तों, आप इस तरह मुझ पर खफा खफा क्यों हो रहे हैं? बस बस सोमदत्त, बंद करो दोस्ती का नाटक। तुम जैसे यदि किसी के दोस्त हो तो उसे दुश्मनों की कोई ज़रूरत नहीं होगी। आखिर बात क्या भाई, कुछ बताओगे भी या बेकार ही मुझे कोसते रहोगे? हूँ, कह तो ऐसे रहो जैसे कुछ जानते ही नहीं। हाँ भाई, चोरी करके हमारी नाक में तो दम किए है और तुम बोले भोले बनकर अनजान बने नाटक किए हो।
मेरी समझ में नहीं आया कि आप लोग हाथ धोकर मेरे भाई के पीछे ही क्यों पड़े हैं। क्या इस शहर में चोरी करने वाला कोई दूसरा नहीं हो सकता? क्या प्रमाण है आप लोगों के पास कि मेरा भाई वह चोर है जिसने पूरे शहर में आतंक मचाया हुआ है? इसके साथ ही आप लोग मेरे इस प्रश्न का भी जवाब दीजिए कि मेरे या मेरे भाई के पास किस चीज़ की कमी है जो वह चोरी करके अपना कोई शौक पूरा करेगा अथवा पेट भरेगा। बस बस, अपनी दलीलें अपने पास ही रखो सोमदत्त, हम अच्छी तरह जानते हैं कि तुम हर बार लोगों लोगों को यही दलील क्यों देते हो। अब तक वीर, श्री व मेघदत्त भी बाहर आ चुके थे। अच्छा तो फिर भाई, फिर तुम ये बता दो कि मैं यह दलील क्यों क्यों देता हूँ? इसलिए कि तुम और तुम्हारे दोनों छोटे भाई भी उसके उसके चोरी के माल में बराबर के भागीदार हैं। खामोश! आँखें दिखाने से काम नहीं चलेगा सोमदत्त, सच सच ही रहेगा। पूरा शहर जानता है कि पूरे शहर में अब तक केवल तु, तुम्हारे यहाँ ही उस चोर ने चोरी नहीं की है। क्यों? क्या इस बात का तुम्हारे पास कोई जवाब है? ओह, चुप क्यों हो गए सोमदत्त? हमारे प्रश्न का जवाब दो। भला आपके प्रश्न का मैं क्या जवाब दे, दे सकता हूँ? फ़िलहाल तो फ़िलहाल तो मैं इतना ही कह सकता हूँ कि आप लोग अकारण ही एक ज़बरदस्त गलतफहमी का शिकार हैं। वरना चालाक चोर ने हमारे यहाँ चोरी क्यों नहीं की? केवल इसी आधार पर आप लोग हम पर संदेह नहीं करने लगते। हम हाँ हम तुम लोगों की इतनी लोगों को इतनी आसानी से नहीं छोड़ने वाले सोमदत्त। यदि तुमने अपने चोर भाई से हमारा धन नहीं दिलवाया तो हम तुम्हारी ईट से ईट बजा देंगे। हम महाराज के पास जाकर तुम्हारी शिकायत करेंगे। सुनो भाई सुनो भाई, तुम्हें जो करना करो, लेकिन विश्वास करो कि जिस दिन जिस दिन तुम लोग यह प्रमाणित कर दोगे कि यह वह कथित चोर मेरा भाई ही है, या उसे चोरी करते रंगे हाथों पकड़ लोगे तो फिर तुम्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो करूँगा मैं स्वयं करूँगा। बस आप लोग, अब आप लोग जाइए। ठीक है सोमदत्त, फ़िलहाल तो हम जा रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना हम चुप नहीं बैठेंगे। चलो भाइयों, अब हम महाराज के पास चलते हैं। हाँ हाँ भाइयों, चलो महाराज से भी हाथ लगे हाथ फरियाद कर आते हैं, ताकि चोर को की ज़िंदगी के दिन आज से ही कम होने शुरू हो जाएँ। चलो। उन सब के जाने के बाद आज तो हद, आज तो हद ही हो गई बड़े भैया। ज़िंदगी में कभी इतना अपमानित होना पड़ेगा यह तो कभी सोचा भी नहीं था। और यह अपमान हमें हमें मेघदत्त के कारण ही रहना सहना पड़ा है। इसलिए आज आपको इस बात का फैसला करना ही होगा कि इस घर में मेघदत्त रहेगा या हम। या तुम क्या कह रहे हो श्रीदत्त? श्रीदत्त ठीक है कह रहा भैया, हम रोज रोज जिल्लत से भरी ज़िंदगी नहीं जी सकते, आखिर हमारी भी कुछ इज़्ज़त है। या तो आप मेघदत्त को इस घर से निकाल निकाल जाने के लिए कहीं कह दीजिए, या फिर हमारा हिस्सा हमें देकर यहाँ से विदा कीजिए। वीरदत्त मेरे भाई, यही है तुम क्या क्या तुम भी यह हमारा आखिरी फैसला बड़े भैया, और हम चाहते हैं कि आपकी ओर से भी इसी समय फैसला हो, हो जाए। कहिए क्या फैसला आपका? मेरे भाइयों, कोई भी निर्णय करने से पहले इतना तो सोचो कि मेघदत्त तुम्हारा छोटा भाई है, भला उसे दर दर की ठोकरें खाने को कहाँ भेजोगे?
जैसा उसने किया उसका फल उसी को भोगना होगा बड़े भैया। इस संबंध में सोचना हमारा काम नहीं, बस अब आप अपना फैसला सुना दीजिए। ठीक है भाइयों, जब तुम दोनों का यही फैसला तो तुम दोनों इसी हवेली में रहो। आज से हवेली, सारी दौलत, ज़मीन, जायदाद और कारोबार तुम दोनों का हुआ। क्या? आप होशो हवास में तो बड़े भैया जानते हैं आप क्या कर रहे हैं। विश्वास रखो, मैं जो कुछ भी कहा है पूरे होशो हवास में कहा है। आज से सब कुछ तुम तीनों का हुआ और आप दोनों? मैं और मेघदत्त आज से बाग वाले मकान में जाकर रहेंगे, जो मेरे स्वर्गीय दोस्त जयधर की जयधर की संपत्ति है। क्या आपका यह फैसला मेघदत्त को भी मंजूर होगा? मुझे विश्वास है कि उसे भी मेरा फैसला मंजूर होगा। फिर भी बड़े भैया, यदि एक बार आप उसे भी पूछ ले तो, ले तो बेहतर रहेगा। उसे मुझसे पूछने की कोई ज़रूरत नहीं भैया भाइयों, बड़े भैया का फैसला मुझे हमेशा मंजूर रहा है और रहेगा। मैं बड़े भैया के साथ ही रहूँगा। ओह मेघदत्त, जहाँ तुम्हारा फैसला सुनकर हमें खुशी हुई मेघदत्त, वहीं बड़े भाइयों भैया का फैसला सुनकर हमें दुख भी हो रहा है। आप एक बार फिर सोच लीजिए बड़े भैया, मेघदत्त के साथ रहकर आप ज़्यादा दिनों तक खुश नहीं रह सकेंगे। हो सकता है कि एक दिन इसी कारण आप अपमानित होकर प्राण तक त्यागने पड़े। मुझे अपने मेघदत्त पर पूरा विश्वास है भाइयों। मैं मेघदत्त मेघदत्त कुछ भी हो सकता है लेकिन चोर नहीं हो सकता। इसलिए मैंने जो फैसला किया है वह तुम्हारे ही निर्णय की तरह अटल व आखिरी है। ठीक है, जैसा आप उचित समझे। और सोमदत्त ने उसी समय मेघदत्त के साथ हवेली छोड़ दी तथा बाग वाले अपने स्वर्गीय मित्र के मकान में पहुँच गया। इधर इधर धनवान मर्ग अपने देश के राजा सूर्यसेन के पास पहुँचा और उनसे अपनी जान माल की सुरक्षा की फरियाद की तथा राजा को यह भी बताया कि उनका संदेह मेघदत्त पर है। सब कुछ सुनकर हमने आप लोग, लोगों की शिकायतें सुन ली है। अब आप निश्चिंत होकर अपने अपने घरों को जाइए। हम उस चोर को जल्द से जल्द पकड़ने की कोशिश करेंगे। अब चाहे वह चोर कोई और हो या सोम सोमदत्त अथवा उसका भाई मेघदत्त, हम आपको विश्वास दिलाते हैं जिस दिन वास्तविक चोर पकड़ा गया उसे कठोर से कठोर सजा दी जाएगी। महाराज की जय हो, महाराज जिंदाबाद। और फिर सभी धनी राजा की जय जयकार करते हुए दरबार से चले गए। उनके जाने के बाद महामंत्री जी, आज से नगर में सेना की गश्त बढ़ा दी जाए तथा विशेष रूप से धनवान लो, लोगों के घरों पर निगरानी रखी जाए। जो आज्ञा महाराज। और सुने महामंत्री जी, आज से मेघदत्त की पूरी पूरी निगरानी होनी चाहिए। ठीक है महाराज, मैं आज से ही कुछ कुशाग्र गुप्तचर उसके पीछे लगा देता हूँ। और उसी दिन से रात के समय नगर के चप्पे चप्पे पर सैनिकों की गश्त लगनी शुरू हो गई। सैनिकों के साथ साथ धनिक भी आपस में विचार विमर्श करके दल बनाकर अपने अपने मोहल्ले की गलियों में पहरा देने लगे।
इस सतर्कता के परिणामस्वरूप पूरे नगर में कई दिनों तक शांति का वातावरण बना रहा। कहीं चोरी चकारी या, या अप्रिय घटना नहीं घटी। एक रात, भाई रामदास, अब तो रात को पहरा देने में उकताहट सी होने लगी है। मुझे लगता है इतना सख्त पहरा देकर उस चालाक चोर ने चोरी करने का इरादा ही छोड़ दिया है। मुझे भी ऐसा ही लगता है। भाई के कई रातों तक जाग जाकर पहला पहरा देने से मेरा सिर तो थकावट से बुरी तरह टूट टूटा जा रहा है। मैं तो चलकर सोता हूँ सोता हूँ। यदि वह कमबख्त चोर भूले भटके आ जाए तो मुझे जगा लेना। अब वह चोर नहीं आएगा, इसलिए मैं भी चलकर कुछ देर आराम कर लेता हूँ। इस तरह चोर का खौफ समाप्त होते ही कुछ दिनों के भीतर भीतर धनिकों के साथ साथ सैनिकों ने भी पहरा देने में ढील कर दी। खर खर और पहरे में ढील होते ही रात का वह चालाक चोर एक बार फिर सड़क पर निकल आया। आज मेरा शिकार होगा राजा का सामंत असरफी लाल। उसके पाखाने की छत के ऊपर पचास अनमोल हीरो की थैली दबी है। हूँ, वह सोचता होगा कि होगा कि उसके गुप्त धन का किसी को पता नहीं चलेगा, लेकिन आज और एक मकान के सामने पहुंचकर, हा हा हा, प्रहरी आराम से और निश्चिंत होकर सो रहे हैं और सो भी क्यों ना, इनकी नज़रों में तो चोर भैंस अपने बिल में दुबक चुका है, वरना इतने दिन खामोश क्यों बैठता। खैर, मेरे लिए तो रास्ता साफ़ है। अगले पल उसने उस मकान की चार दीवारी फांदी और मकान के आँगन में पहुँच गया। वह मकान राजा सूर्यसेन के सामंत असरफी लाल का था। मकान के भीतरी दरवाजे पर आकर उसने छत पर कमंद फेंकी और दीवार का सहारा लेकर ऊपर चढ़ने लगा। शीघ्र वह मकान की छत पर था, बिल्कुल ठीक पाखाना उस ओर है। चोर निश्चित स्थान पर पहुँचा और छत के ऊपर पड़ी मिट्टी को बड़ी सावधानी के साथ बिना आहट किए हटाने लगा। शीघ्र ही, आह, यह दी थैली। फिर उसने जैसे थैली को थोड़ा सा खोला, वाह, वास्तव में ये हीरे अनमोल ही होंगे, वरना ये इतनी चमक क्यों नहीं फेंकते। अगले पल उसने थैली का मुँह बंद किया और जिस तरह आया था उसी तरह वापस लौट पड़ा। और इस तरह चोरी का सिलसिला एक बार फिर आरंभ हो गया। और इस बार धनवानों के साथ साथ साधारण इंसान इंसानों के घरों में भी चोरियाँ होने के कारण पूरे नगर में त्राही त्राही मच गई। लोग बाग पुनः राजा के पास पहुँचे। दुआई है महाराज, उस दुस्साहसी चोर से हमारी रक्षा कीजिए। महाराज, उस चोर से हमारा जीना उस चोर ने हमारा जीना हराम कर दिया है। महाराज, यदि आपने शीघ्र ही उस चोर को पकड़ने की कोई व्यवस्था नहीं की तो हम यह नगर ही छोड़कर चले जाएँगे। शांत हो जाओ प्रजाजनों, शांत हो जाओ। आप लोगों को नगर छोड़कर जाने की कोई आवश्यकता नहीं। हम आप लोगों को विश्वास दिलाते हैं कि चोर जो भी है उसे तीन दिन के भीतर भीतर पकड़ लिया जाएगा। महाराज, ऐसा यह हम सब के प्रति अन्याय है। आप जानबूझकर भी अनजान बन रहे हैं।
क्या मतलब? मतलब यह महाराज की चोर सामने आप उसे फिर भी गिरफ़्तार नहीं कर रहे हैं। सुनो, तुम्हें जो कहना साफ़ साफ़ कहो, कौन है वह चोर? महाराज, यह बात तो पूरी, पूरा नगर जानता कि इसी नगर के सेठ सोमदत्त का सोमदत्त का सबसे छोटा भाई मेघदत्त ही वह दुर्दांत चोर है। यह बात हम पहले भी लोग के मुख से सुन चुके हैं, लेकिन प्रमाण है, है किसी के पास कि मेघदत्त ही वास्तव में वह कथित चोर है। हमारे पास कोई प्रमाण तो नहीं है महाराज, लेकिन संदेह उस सभी को उसी पर है। सुनो, केवल संदेह के आधार पर हम किसी को भी पकड़कर दंड नहीं दे सकते। किसी को भी मुजरिम साबित करने के लिए हमें सबूत चाहिए। फिर आप लोगों की तरह सोमदत्त और उसके भाई भी हमारी प्रजा हैं। हम केवल संदेह के आधार पर उसे अकारण ही तंग नहीं कर सकते। और हाँ, एक बात और हम आप और आप लोगों को बता दें कि हमारे गुप्तचर शुरू से मेघदत्त की हरकतों पर नज़र रखे हुए हैं। लेकिन अभी तक हमारे गुप्तचरों ने उसके विरुद्ध ऐसी कोई सूचना नहीं दी है कि हम उसे चोर मानकर बंदी बना ले। तो फिर आप हमारी रक्षा उस चोर से कैसे करेंगे महाराज? यह सोचना हमारा काम है। आप लोग हमें तीन दिन का समय दीजिए और अपने अपने घरों को जाइए। राजा की आज्ञा सुनकर सभी वहाँ से चले गए। उनके जाने के बाद महामंत्री जी पूरे नगर में जो गुप्तचरों का जाल बिछा दिए तथा सैनिकों की गश्त बंद करवा दीजिए ताकि वह चोर इसी भर में पड़ा रहे कि उसे पकड़ने की हमारी ओर से कोई विशेष कोशिश नहीं की जा रही है। जो आज्ञा महाराज। और सेठ सोमदत्त को हमारी ओर से पैगाम भिजवा दीजिए कि हम उससे मिलना चाहते हैं। बहुत अच्छा महाराज। राजा के आदेश का तुरंत पालन हुआ और नगर में सैनिकों की जगह सादे वेश में गुप्तचरों का जाल बिछ गया। एक सैनिक राजा का पैगाम लेकर सोमदत्त के बाग वाले मकान पर भी पहुँचा। श्रीमान सोमदत्त जी, महाराज ने आपको याद किया है। ओह, ठीक है, तुम जाओ, मैं आज ही उनसे मिल लूँगा। ठीक है। और सोमदत्त उसी दिन राजमहल पहुंचकर एक एकांत कमरे में राजा से मिला और उनमें उनसे काफ़ी देर तक न जाने क्या बातें होती रही। वापस घर लौटने पर बड़े भैया महाराज ने आपको क्यों बुलाया था? क्यों बुलाया था वह यह तो मैं तुम्हें नहीं बता सकता छोटे, लेकिन तुम मेरी एक नेक सलाह हमेशा ध्यान में रखना। आज से तुम जो भी कदम उठाओ सोच समझ कर उठाना, वरना तुम किसी भयानक विपत्ति में फंस जाओगे। और कहीं आपके कहने का मतलब यह तो नहीं है कि मैं घर से बाहर कदम न निकालूं। समझदार हो। कुछ दिनों तक नगर में शांति बनी रही, लेकिन फिर एक दिन लगभग आधी रात के समय एक स्याहपोश सोमदत्त के बाग वाले मकान से बाहर निकला। हूँ, जोरी राधे श्याम, यानी मेरा आज का शिकार वही है। अगले पल छुपता छुपाता अंधकार को चीरता हुआ तेज़ी से एक और बढ़ चला। पता नहीं क्यों आज मेरे मन में अजीब सा सी शंका बार बार जन्म ले रही है। खैर, जब घर से बाहर निकल आया हूँ तो अब जो होगा देखा जाएगा। लगभग आधे घंटे तक चलने चलते रहने के पश्चात वह एक सड़क पर पहुँचा। आश्चर्य, मेरा इतना आतंक होते हुए भी सैनिकों की कहीं कोई गश्त नहीं है। फिर वह सड़क को पार कर एक गली में घुस गया। आज की रात भयानक है, लेकिन मुझे हर हालत में अपना काम निपटाना ही होगा, वरना मुझे शांति नहीं मिलेगी।
तो दोस्तों, ये Anokha Chor मेघदत्त ही था या कोई और था? क्या वह पकड़ा जा चुका? अनोखी चोरियों का क्या रहस्य था? तो इसका जवाब मिलेगा अगले पार्ट में, जिसका नाम है मैं हूँ अफलातून। दोस्तों, ये कॉमिक्स अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ताकि मैं आपके लिए और अच्छी अच्छी सीरीजें यहाँ पर लाता रहूँ। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले पार्ट में। मैं हूँ अफलातून।